हाय एवरीवन, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Purgatory को। ये प्ले है, ये बहुत ही रिलीजियस प्ले है और इसे William Butler Yeats Irish writer ने लिखा था। Purgatory का मतलब मैं आपको बता देती हूँ। Purgatory का मतलब है वो स्टेट जिसमें मरने के बाद, मरने के बाद हेवन या स्वर्ग में जाने से पहले जो सिंस होते हैं, जो बुराइयाँ होती है, जो जीवन में हम कर देते हैं या हमारे साथ होता है, तो वो प्यूरिफाई होती है उस स्टेट में बिफोर गोइंग टू हेवन। तो अब हम इसके कैरेक्टर्स को समझ लेते हैं। कैरेक्टर्स हमारे पास चार हैं, two real people and two ghost of dead people. मतलब दो असली वाले इंसान हैं, real humans, and two ghost of dead people, मतलब मरे हुए लोगों के दो भूत हैं इसमें। जो दो रियल इंसान हैं, दो रियल इंसान हैं, वो है old man and son of old man. और जो दो भूत हैं वो कौन है? Mother of old man and father of old man. तो यहाँ पर ओल्ड मैन या फिर ओल्ड मैन के बेटे का नाम नहीं है, मतलब वो अज्ञात है, तो हम उनको ओल्ड मैन कह के ही बुलाएँगे। और उनसे अटैच सारे लोग हैं, मतलब son of old man, father of old man, mother of old man. मतलब मदर एंड फादर तो उनके भूत रहते हैं वैसे। अब प्ले स्टार्ट होता है। हम एक घर को देखते हैं जो बहुत ही बुरी सिचुएशन में है, बहुत जर्जर हो चुका है, बहुत रुइंड हो चुका है और बहुत बर्बाद हो चुका है। तो हम उस घर को देखते हैं, वो घर बहुत ही डरावना सा लगता है देखने पर, और उसके सामने एक पेड़ है जो कि बहुत बड़ा है और दो लोग उस घर के सामने खड़े हैं। दो लोग कौन? Old man and son of old man, बूढ़ा व्यक्ति और बूढ़े व्यक्ति का बेटा जो कि सोलह साल का है। वो उस घर के सामने खड़े हैं और ओल्ड मैन उससे सारी बातें बताता है। वो कहता है कि ये जो घर तुम देख रहे हो ये मेरा घर था, मैं यहाँ पर रहता था पहले, ये मेरे माता पिता का घर है। ओल्ड मैन अपने बेटे को बताता है कि मेरी मदर बहुत ही ज़्यादा रिच फैमिली से बिलोंग करती थी और उनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ थी और ये घर भी उन्हीं के नाम पर था। और वो बताता है कि मेरे फादर बिल्कुल भी अच्छे व्यक्ति नहीं थे, वो ड्रंकार्ड और गैम्बलर थे, मतलब दारू पीने वाले और जुआ खेलने वाले। ओल्ड मैन आगे बताता है कि कैसे उनके फादर ने उनके मदर के जितने भी प्रॉपर्टीज़ थी, जितना भी पैसा था, वो कैसे धीरे धीरे लुटा दिया दारू पीने में और जुआ खेलने में। वो मानते थे ओल्ड मैन के फादर कि अगर ओल्ड मैन स्कूल जाएँगे तो वो कहीं पढ़ लिख कर उनसे आगे ना निकल जाए, और इसी सोच के चलते उन्होंने ओल्ड मैन को स्कूल नहीं भेजा। और एक दिन उन्होंने उनकी मदर के नाम पर जो घर था, मतलब जहाँ पर उनकी फैमिली रहा करती थी कभी, उस घर को भी आग लगा दिया। और ये जो सिचुएशन है वो ओल्ड मैन से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई। उस समय ओल्ड मैन की एज सिक्सटीन ईयर की थी और ओल्ड मैन बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ गए और इस गुस्से के चलते उन्होंने अपने फादर की हत्या कर दी, मतलब उनका मर्डर कर दिया। ओल्ड मैन ये सारी बातें अपने बेटे को बताता है कि उन्होंने अपने फादर की हत्या कर दी, उनका मर्डर कर दिया और उनकी मदर की तो पहले ही डेथ हो चुकी थी उनको बर्थ देते समय ओल्ड मैन को। और वो चाहते थे अपनी मदर की सोल को प्योरीफाई करना, क्योंकि उनकी मदर, वो जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था वो स्टेट जिसमें मरने के बाद हेवन में जाने से पहले जो प्योरीफिकेशन होता है सोल का, तो ओल्ड मैन इस कॉन्सेप्ट मतलब इस कॉन्सेप्ट का यही पर रोल है कि ओल्ड मैन चाहते थे अपनी मदर की सोल को प्योरीफाई करना और वो इसीलिए अपने फादर का मर्डर कर दिए ताकि उनकी मदर की आत्मा को शांति मिले। और ये सब चलता ही है कि क्या होता है, अचानक से ओल्ड मैन को अपने मदर और फादर के घोस्ट दिखते हैं, मतलब अपने माता पिता के भूत उनको नज़र आते हैं और सिर्फ उन्हीं को नज़र आते हैं, उनके बेटे को नहीं आते, उनके शैडो दिखती है उनको। और वो अपने बेटे को बताता है कि आज का जो दिन है वो मेरे मदर फादर की एनिवर्सरी का दिन है। और वो अपने फादर को देखता है, अपनी मदर को भी देखता है, उनके घोस्ट को देखता है अंदर जाते हुए। और अपने फादर को देखकर ओल्ड मैन फिर से एंग्री हो जाता है, उनको फिर से उनकी जो कि जो मेमोरीज़ थी वो सारी याद आने लगती है और ओल्ड मैन फिर से गुस्से में आ जाता है। अब क्या होता है, ओल्ड मैन अपने बेटे को ये सब बताता है। अब ओल्ड मैन के हाथ में एक पोटली होती है, मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं बताया शायद, एक पोटली होती है जिसमें पैसे होते हैं। ओल्ड मैन का जो बेटा है जो कि अभी सिक्सटीन ईयर्स का है, वो उनसे पोटली मांगने की ज़िद करता है। ओल्ड मैन उसे मना कर देता है, लेकिन वो फिर भी ज़िद करता है और उस पोटली को छीनने की कोशिश करता है और इसी के चलते वो पोटली नीचे गिर जाती है और उसके सारे पैसे नीचे ज़मीन पर गिर जाते हैं। और इस बात पर ओल्ड मैन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपने बेटे का मर्डर कर देते हैं। अब जो ओल्ड मैन है उनके हाथों से दो मर्डर हो चुके हैं, मतलब अपने फादर का भी और अपने बेटे का भी। अब इस प्ले की थीम सुनो। उनका मानना था कि उनके फादर जो मिसडीड्स करते थे, मतलब उनके फादर का जो नेचर था वो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ता जाएगा और उन्होंने अपना जो वंश है वो ही समाप्त कर दिया, मतलब उनका जो बेटा था वो ही नहीं रहा, अब उनका जो जनरेशन है वो आगे नहीं बढ़ेगी। उस चेन को जो कि अनब्रेकेबल चेन है क्राइम की, वो अब आगे नहीं बढ़ पाएगी, उसी चैन को उन्होंने तोड़ दिया है। और ये सब वो क्यों करते हैं? अपनी माँ की आत्मा को शांति पहुंचाने के लिए। और इसी के साथ हमारा प्ले ख़त्म होता है। Thank you.